आप सबसे रिक्वेस्ट है, जो भी मेरे चैनल पे न्यू है प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ जो दिया हुआ बेल का आइकन है उसको भी प्रेस करके ऑल का बटन प्रेस कर दें ताकि मेरी वीडियो की सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुंचे।
आज हम पढ़ेंगे पेज नंबर 614 और चैप्टर नंबर 14 है हमारा, उसकी वीडियो नंबर 3 है। जो पिक्चर आज हम डिस्कस करेंगे वो है आपके सामने, जिसमें पांच रोड्स हैं और तीन गाड़ियां दिखाई गई हैं। एक गाड़ी है ई जो कि रेड कलर की है, एक है सी और एक है एल। तो हमने ये देखना है कि कौन सी गाड़ी जो है वो पहले जाएगी, ठीक है, किस गाड़ी का हक पहले बनता है, राइट पहले बनता है पहले जाने का। तो रूल वही है जो मैं आपको लास्ट टू वीडियोस में बता चुकी हूँ कि वो गाड़ी जिसकी राइट हैंड साइड सीधा हाथ जो है वो खाली हो, वहाँ पर कोई गाड़ी ना हो, वो गाड़ी सबसे पहले जाएगी। तो अगर हम एल गाड़ी से स्टार्ट करें जो कि ब्लू है, तो उसका आप देखें राइट हैंड साइड जो है वो बुक है क्योंकि वहाँ पर सी गाड़ी मौजूद है, इसलिए एल जो है वो पहले नहीं जा सकती। उसके बाद अगर हम सी को देखें जो येलो कलर की गाड़ी है, तो उसने भी जहाँ जाना है वहाँ उसके रास्ते में सीधे हाथ पे गाड़ी ई आती है, इस वजह से जो सी है उसका जो देस्त्रा है, जो राइट हैंड साइड है वो भी खाली नहीं है, तो सी भी नहीं जाएगी। उसके बाद जो ई है उसको अगर हम देखें, उसका जो सीधा हाथ है राइट हैंड साइड वो खाली है, जहां उसने सीधा यूं जाना है तो वहां सीधे हाथ पर कोई गाड़ी नहीं है, तो सबसे पहले ई जाएगी गाड़ी। जब ई गुजर जाएगी तो जो सी है उसका रास्ता क्लियर हो जाएगा, उसके जो सीधे हाथ पर कोई गाड़ी नहीं रहेगी क्योंकि ई थी पहले। तो जब ई गुजर जाएगी तो दूसरे नंबर पे सी ने जाना है। ई और सी के बाद एल का रास्ता बिल्कुल खुल जाएगा, आखिर में एल ने जाना है। तो जो ऑर्डर बनेगा हमारे पास गाड़ी जाने का वो होगा ई, सी और एल। अब हम इनको क्वेश्चंस के साथ भी टैली कर लेते हैं इन तस्वीर को। पहला सवाल है, Nell'incrocio rappresentato in figura, जो चौक दिखाया गया है तस्वीर में, il veicolo E, जो गाड़ी ई है, non deve dare la precedenza, वो किसी भी गाड़ी को हक नहीं देगी, ad alcuni veicoli, किसी भी गाड़ी को। वो किसी की भी गाड़ी को हक इसलिए नहीं देगी क्योंकि सबसे पहले जाना ही ई ने है, तो जाहिर सी बात है वो किसी गाड़ी को हक कैसे दे सकती है। ई ने सबसे पहले जाना है तो ना वो सी को हक देगी ना एल को हक देगी। तो ये सवाल हमारे पास वेरो है। दूसरा सवाल है, Nell'incrocio rappresentato in figura, जो तस्वीर में चौक दिखाया गया है, il veicolo C, जो गाड़ी सी है, deve dare la precedenza al veicolo E, जो सी है उसने हक देना है, पहले जाने देना है ई को। तो ये सवाल भी वेरो है क्योंकि सी जो है वो रुकेगी, उसने राइट देना है, हक देना है गाड़ी ई को ताकि वो पहले चली जाए, तो वो सी जो है वो ई को हक दे रही है ताकि वो पहले चली जाए, तो ये सवाल भी वेरो है।
तीसरा सवाल है, nell'incrocio rappresentato in figura, जो चौक दिखाया गया है तस्वीर में, il veicolo L, जो गाड़ी एल है, deve attendere, उसे वेट करना है, रुकना है, il transito di veicoli E and C। तो ये सवाल भी vero है क्योंकि एल जो है वो सबसे एंड में जाएगी, उसको इंतज़ार करना है ई और सी का, तो ये सवाल भी vero है। चौथा सवाल है, nell'incrocio rappresentato in figura, जो चौक दिखाया गया तस्वीरों में, i veicoli disimpegnano incrocio nel seguente ordine E C L। कह रहा है कि ये जो ऑर्डर है, इस ऑर्डर के मुताबिक जो गाड़ियां हैं वो चौक को छोड़ेंगी, मतलब पहले ई ने जाना है, फिर सी ने, फिर एल ने। तो ये सवाल भी vero है क्योंकि मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ ऑर्डर किस तरह से गाड़ियाँ जाएंगी, तो वो यही है कि पहले ई, फिर सी और फिर एल। तो ये सवाल भी हमारे पास vero है। बाकी जो रॉन्ग सवाल है वो आप खुद ही पढ़ लीजिएगा क्योंकि कोई मुश्किल नहीं है इसमें, बहुत ही इजी चैप्टर है ये। तो अब हम देखते हैं पिक्चर, पेज नंबर है हमारे पास 615 और जो पिक्चर है जिसके बारे में हमने सवालात पढ़ने हैं वो कुछ इस तरह से है कि चार रोड है हमारे पास और चार ही गाड़ियां हैं। पहली गाड़ी है एल जो कि ब्लैक कलर की है, दूसरी गाड़ी है सी जो कि रेड कलर की है, एक गाड़ी है ग्रीन जो ए है और जो लास्ट गाड़ी है वो है डी जो कि ब्लू कलर की है। तो इस इधर भी हम वही देखेंगे कि कौन सी ऐसी गाड़ी है जिसका सीधा हाथ जो राइट हैंड साइड है, जो destra है वो खाली है, जहाँ पर कोई गाड़ी नहीं है। तो अगर हम देखें एल को, तो एल ऐसी गाड़ी है जिसके सीधे हाथ पर कोई गाड़ी नहीं खड़ी हुई, वो बिल्कुल फ्री है, इजीली सबसे पहले जा सकती है। बाकी डी, ए और सी सब गाड़ियों को अगर आप देखेंगे, टैली करेंगे तो सबके जो सीधे हाथ पर कोई ना कोई गाड़ी आती है। तो इसी तरह सबसे पहले जो गाड़ी जाएगी वो है एल, क्योंकि एल का जो सीधा हाथ है वो बिल्कुल खाली है। एल के जाने के बाद जो गाड़ी सी है उसका रास्ता खाली हो जाएगा क्योंकि पहले सी के रास्ते में एल खड़ी हुई थी। तो फ़र्ज़ करें एल गुजर गई तो सी का रास्ता खाली हो गया, उसका जो destra था, जो राइट हैंड साइड था वो खाली हो गया, तो एल के बाद सी ने जाना है। जब एल और सी चले जाएंगे तो फिर उसके बाद बारी आएगी ए की, क्योंकि ए का रास्ता भी खाली हो चुका है। ए ने जिधर घूम के जाना है उसके लेफ़्ट साइड पे तो डी है, लेकिन राइट साइड पे कोई गाड़ी नहीं बचेगी। तो फिर तीसरे नंबर पे ए ने जाना है। आखिर में जब सब गाड़ियाँ चली जाएंगी एल, ए और सी, तो फिर डी जो है वो बिल्कुल इजीली जा सकता है क्योंकि डी की साइड पे पहले ही दो गाड़ियाँ थी, सी और ए। तो जब ये सारी चली जाएंगी तो आखिर में डी ने जाना है। तो जो हमारे पास ऑर्डर बन रहा है वो है एल, सी, ए और डी। इस ऑर्डर से जो है वो गाड़ियाँ जाएंगी। तो अब हम क्वेश्चन को इसी तस्वीर के साथ टैली करके देखेंगे कि ये क्वेश्चन vero है या falso है।
पहला सवाल है, nel attraversare incrocio in figura, कह रहा है कि जो चौक है तस्वीर में il veicolo L, जो गाड़ी एल है, passa per primo, वो सबसे पहले गुजरेगी। तो जी बिल्कुल ये बात हम कर चुके हैं, अभी मैंने आपको बताया था कि एल ने सबसे पहले जाना है क्योंकि एल की राइट हैंड साइड खाली है, कोई रुकावट कोई गाड़ी नहीं है। तो ये सवाल vero है। दूसरा सवाल है, nel attraversare incrocio in figura il veicolo D è ultimo a passare। Ultimo कहते हैं आखिर में, एंड में। कहता है जो गाड़ी डी है उसने सबसे आखिर में जाना है। तो ये सवाल भी vero है क्योंकि सिचुएशन के मुताबिक हम देख चुके हैं कि सबसे पहले गाड़ी एल ने जाना है, फिर सी और फिर ए ने, तो आखिर में गाड़ी डी ने जाना है और यही बात इस सवाल में भी बताई गई है। तो ये सवाल भी vero है। तीसरा सवाल है, nel attraversare incrocio in figura, कह रहा है कि चौक के अंदर जो तस्वीर में दिखाई गई है, i veicoli C and A passano contemporaneamente dopo il veicolo L, कह रहा है कि सी और ए जो है वो एक साथ जा सकती हैं एल के बाद। तो हम देख सकते हैं कि ऐसा हो सकता है या नहीं। लिखा हुआ है कि जो गाड़ी सी है और ए है वो एक साथ जा सकती हैं एल के बाद, और ये सवाल vero है इस वजह से क्योंकि अगर देखा जाए, अगर एल फ़र्ज़ करें चली गई है तो जो सी का destra है वो खाली है और ए ने भी जिधर जाना है मुड़ के, क्योंकि उसके रास्ते का ट्रैक भी आपने देखना है कि जिस तरफ वो मुड़ रही है उस रास्ते में कोई भी गाड़ी destra में उसके नहीं आएगी, क्योंकि सी की बिल्कुल ही पोजीशन ही अलग है और ए की डायरेक्शन अलग है। तो जी बिल्कुल सी और ए जो है एक साथ जा सकते हैं एल के गुजरने के बाद। तो ये सवाल भी vero है। चौथा सवाल है, nel attraversare incrocio in figura, कि चौक में से जो गुजरना है जो तस्वीर में दिखाया गया है, il veicolo A ha la precedenza, जो गाड़ी ए है वो हक रखती है sul veicolo D, D के ऊपर। मतलब ये है कि ए जो है वो पहले जाएगी डी से, क्योंकि ए का हक है पहले जाने का। तो ये सवाल भी vero है क्योंकि मैं आपको बता चुकी हूँ तस्वीर के थ्रू कि डी ने सबसे एंड में जाना है। तो ये सवाल भी हमारे पास बिल्कुल vero है। अब है पेज नंबर 616 और जो चौक है हमारे पास वही तस्वीर है, ठीक है, जो अभी हम पढ़ के आए थे, उसके मज़ीद क्वेश्चन जो है इस पेज में दिए हुए हैं। तो हमारे, हमें पता था कि क्या ऑर्डर है, एल, ए और सी और डी, इस तरह ऑर्डर से गाड़ियाँ जाएंगी। ए और सी जो है वो एक साथ जा सकती है क्योंकि एल के जाने के बाद सी और ए के जो राइट हैंड साइड है, जो destra है, उस पर कोई गाड़ी नहीं होगी। अब सवाल पढ़ते हैं। पहला सवाल है, Nell'incrocio rappresentato nella figura il conducente del veicolo A, कह रहे हैं कि चौक में जो कि दिखाया गया तस्वीर के अंदर जो एक गाड़ी का ड्राइवर है deve dare la precedenza, वो हक देगा al veicolo L को। तो ये सवाल भी vero है क्योंकि एल ने सबसे पहले जाना है और ए गाड़ी ने जो है उसका वेट करना है, जैसे कि हम तस्वीर में देख सकते हैं। एल ने सबसे पहले जाना है और ए ने हक देना है एल को ताकि वो पहले गुजर जाए, और यही बात जो है वो सवाल में बताई गई है, तो ये सवाल भी vero है। दूसरा सवाल है nell'incrocio rappresentato nella figura, कह रहा है जो चौक दिखाया गया है तस्वीर में, il conducente del veicolo A, जो ड्राइवर है गाड़ी ए का, può attraversare incrocio insieme al veicolo C, कह रहा है कि ए और सी एक साथ एक टाइम पे जा सकते हैं। Dopo il transito del veicolo L, कह रहा है लेकिन एल के बाद। तो यही बात हम पिछले जो पेज है उसमें भी पढ़ चुके हैं कि सी और ए जो गाड़ी है वो एक साथ एक टाइम पर जा सकती हैं लेकिन एल के बाद। और क्यों जा सकती हैं? क्योंकि दोनों की डायरेक्शन डिफरेंट है और दोनों के ही destra पे कोई गाड़ी नहीं आती जब एल गुजर जाती है तो, ठीक है, तो इस वजह से दोनों साथ जा सकती हैं। तो ये सवाल भी vero है। तीसरा सवाल है nell'incrocio rappresentato nella figura il conducente del veicolo A, कह रहा है जो चौक में दिखाया गया है तस्वीर में जो ड्राइवर है गाड़ी ए का, ha la precedenza, वो हक रखता है rispetto al veicolo D, कह रहा है कि ए जो है वो हक रखता है डी के ऊपर, मतलब ए जो है वो पहले जाएगी गाड़ी और डी जाएगी आखिर में। तो ये सवाल भी vero है क्योंकि डी ने वैसे भी एंड में ही जाना है, तो ए जो है वो हक रखती है डी के ऊपर, उसने क्योंकि पहले ही जाना है। अब है जी पेज नंबर 617 और जो हमारे पास पिक्चर है हम उसको देख लेते हैं। इसमें बस एक छोटी सी कंफ्यूजिंग चीज़ है, और कंफ्यूजिंग भी मैं नहीं कहूँगी, बस ये है कि जो गाड़ी एल है, ठीक है, उसको इन्होंने इस पिक्चर में बना तो दिया है लेकिन उसका कोई एस एच कोई काम है नहीं, क्योंकि वो पहले से जिधर खड़ा है, ठीक है, उसके destra पे कोई गाड़ी है नहीं और वो तकरीबन गुजर चुकी है गाड़ी, ठीक है, तो इस वजह से उसको वैसे ही इन्होंने पिक्चर में बना दिया है ब्लैक कलर की जो गाड़ी है, लेकिन एस एच उसका कोई काम है नहीं। तो अगर हम देखेंगे कि कौन कौन सी गाड़ियों के बारे में बात करनी है, वो है आर, डी और बी। तो जो गाड़ी आर है वो सबसे पहले जाएगी, ठीक है, एल तो गुजर गई, फ़र्ज़ करो एल गुजर चुकी है, ठीक है, एल का कोई वो नहीं है, वो गुजर चुकी है, वो आधे रास्ते में उन्होंने वैसी पिक्चर में दिखा दिया है। जो गाड़ी आर है उसने जाना है, ठीक है, पहले, क्योंकि उसका जो राइट हैंड साइड है वो खाली है।
जब आर गुजर गई और एल भी तकरीबन वैसे ही गुजर ही चुकी है तो उसके बाद जो दूसरे नंबर पे गाड़ी जानी है वो है डी, ठीक है। डी जब गुजर जाएगी तो एंड में गाड़ी बी जाएगी, ठीक है। तो हमारे पास ऑर्डर बनेगा आर, डी और बी का। हम क्वेश्चन को भी पढ़ लेते हैं। पहला सवाल है, Secondo le norme di precedenza, कह रहा है कि हक देने वाले जो कवानीन हैं, जो रूल्स हैं, possono impegnare incrocio, के चौक को बिजी करेंगे, rappresentato in figura, जिस तरह से तस्वीर में दिखाया गया है। Il veicolo D, जो गाड़ी डी है, dopo, बाद में attraversamento del veicolo R, कह रहा है कि आर गुजर जाए फिर डी ने गुजरना है। तो हम अगर पिक्चर में देखें तो यही बात बताई है मैंने आपको कि सबसे पहले आर ने जाना है, आर जब चली जाएगी तो उसके बाद डी ने जाना है। और एल का जिक्र इसलिए नहीं है क्योंकि एल पहले से ही गुजर चुकी है, उसने बस सीधा जाना है, उसका राइट लेफ्ट का कोई मसला नहीं है, उसको वैसे ही इन्होंने कंफ्यूज करने के लिए पिक्चर में डाल दिया हुआ है। दूसरा सवाल है, Secondo le norme di precedenza, कह रहा है कि हक देने वाले कवानीन के कानून के तहत possono impegnare incrocio, के चौक को बिजी करें, rappresentato in figura, जिसे तस्वीर में दिखाया गया है। Il veicolo B, जो गाड़ी बी है, dopo attraversamento di tutti gli altri veicoli, मतलब कि बी ने सबसे एंड में जाना है जब बाकी सारी गाड़ियां चली जाएंगी। तो पिक्चर भी हमें यही बताती है कि एंड में बी ने जाना है जब आर और डी गुजर जाएंगे तो। तो ये सवाल भी हमारे पास vero है। तीसरा सवाल है, Secondo le norme di precedenza, हक देने वाले जो कवानीन है, possono impegnare incrocio, चौक को बिजी करना है, rappresentato in figura, il veicolo L, जो गाड़ी एल है, senza dare la precedenza, बगैर हक दिए, ad alcuni veicolo, कह रहा है आर जो है वो सबसे पहले जाएगी बगैर किसी और गाड़ी को हक दिए। तो मैंने आपको पिक्चर देख के यही बताया था कि आर ने सबसे पहले जाना है क्योंकि आर का जो राइट हैंड साइड है, जो destra है, वो बिल्कुल फ्री है, खाली है। चौथा सवाल है, Secondo le norme di precedenza, हक देने वाले जो लॉज हैं उसके मुताबिक possono impegnare, आपने बिजी करना है, incrocio चौक को, rappresentato in figura, जो कि दिखाया गया है तस्वीर में। Il veicolo B, जो गाड़ी बी है, dopo attraversamento di veicoli R and D, तो वो यही बात कर रही है कि जो बी गाड़ी है वो सबसे एंड में जाएगी जब आर और डी गाड़ियां जो हैं वो गुजर जाएंगी। तो ये सवाल भी हमारे पास vero है क्योंकि बी का जो destra है, जो राइट हैंड साइड है, वो सबसे एंड में खाली होगा, तो आर और डी के जाने के बाद गाड़ी बी ने जाना है। पेज नंबर है 618।
और जो पिक्चर है वो हम देख लेते हैं। इसमें तीन गाड़ियां दी हुई हैं और पांच रोड्स हैं, ठीक है, कनेक्टिंग रोड्स, एक चौक बनाया हुआ है। एक गाड़ी है आर, एक है ए और एक है सी। तो जो गाड़ी आर है अगर उसको हम देखें जिधर उसने जाना है तो उसके रास्ते में उसके जाते हुए जो उसका राइट हैंड साइड है, जो सीधा हाथ है, वहाँ पर कोई गाड़ी मौजूद नहीं है, बिल्कुल खाली है उसका राइट हैंड साइड, सीधा हाथ। तो आर ने सबसे पहले जाना है, ठीक है। जब आर गुजर जाएगी तो उसके बाद ए ने जाना है, क्योंकि ए का जो राइट हैंड साइड है वो भी खाली हो जाएगा। आर के जाने के बाद ए ने गुजरना है, आर और ए के बाद एंड में सी ने जाना है, क्योंकि सी का रास्ता जो है वो एंड में ही खाली होगा। तो जो ऑर्डर बनेगा वो है आर, ए और सी। तो क्वेश्चन हम पढ़ लेते हैं इसके भी। पहला सवाल है, Secondo le norme di precedenza, जो हक देने वाले कानून हैं, nell'incrocio चौक में rappresentato in figura, जो तस्वीर में दिखाया गया है, il veicolo L, जो गाड़ी ए है, il veicolo A transita dopo il veicolo R, कह रहा है जो गाड़ी ए है वो गुजरेगी आर के बाद। तो पिक्चर में भी हमने यही देखा है कि पहले आर ने जाना है फिर उसके बाद ए ने जाना है। तो वो भी यही कह रहा है कि ए जो है बाद में जाएगी आर के। तो ये सवाल वेरो है। क्वेश्चन नंबर टू है, Secondo le norme di precedenza, हक देने वाले कानून के मुताबिक nell'incrocio rappresentato in figura, जो चौक दिखाया गया तस्वीर में, il veicolo R non deve dare la precedenza ad alcuni veicoli, कह रहा आर किसी भी गाड़ी को हक नहीं देगा क्योंकि आर का राइट हैंड साइड फ्री है और वो सबसे पहले जाएगा। तो जाहिर सी बात है जो गाड़ी सबसे पहले जाएगी उसने किसी और को हक कैसे देना है। तीसरा सवाल है, Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, कह रहा है कि जो हक देने वाले कानून है उसके मुताबिक जो चौक दिखाया गया तस्वीरों में, il veicolo C, जो गाड़ी सी है, deve dare la precedenza, उसने हक देना है il veicolo A को। तो देख लेते हैं हम किस तरह हक देना है। जो सी गाड़ी है वो सबसे एंड में जाएगी, ठीक है, उसने राइट देना है, हक देना है ए को ताकि ए पहले गुजर जाए। तो वो सवाल बिल्कुल वेरो है कि सी ने रुकना है, उसने राइट देना है, हक देना है ए को कि वो गुजर जाए, क्योंकि ए का जो है वो राइट हैंड साइड फ्री होगा आर के बाद, तो सी का तब होगा जब ए गुजर जाएगी, तो इसलिए वो उसको हक दे रहा है। फोर्थ क्वेश्चन है, Secondo le norme di precedenza nell'incrocio, कह रहा है कि हक देने वाले जो कानून हैं उसके मुताबिक जो तस्वीर में दिखाया गया है il veicolo transita nel seguente ordine, कह रहा है जो गाड़ियां जिस ऑर्डर से जाएंगी वो है आर, ए और सी। और ये चीज़ मैं आपको बता चुकी हूँ कि पहले आर ने जाना है, फिर ए ने और फिर सी ने, तो वो सवाल भी हमारे पास वेरो है।
अब है जी पेज नंबर हमारे पास सिक्स एटीन और पिक्चर सेम है जो हम पीछे पढ़ के आए हैं आर ए और सी वाली, ठीक है। अब इसके कुछ मज़ीद क्वेश्चंस हैं जो हम इस पेज में पढ़ेंगे। पहला सवाल है nell'incrocio rappresentato in figura, जो चौक दिखाया गया है तस्वीर में, il veicolo A passo passa dopo il veicolo R, कह रहे कि ए जो है गाड़ी वो जाएगी आर के बाद, e il veicolo C passa dopo il veicolo A, और जो सी है वो ए के बाद जाएगी। तो ये सवाल भी vero है, घुमा फिरा के इन्होंने ए की बात को बताया होता है। वो कहता है कि जो ए गाड़ी है जो ब्लू वाली वो रुकेगी और आर ने जाना है, ठीक है, ये बता दिया। फिर उन्होंने बताया कि सी ने रुकना है, फिर ए ने पहले जाना है, तो इस ऑर्डर में गाड़ियां जाएंगी। तो ये सवाल भी vero है। इसके बाद जो हमारे पास दूसरा सवाल है वो है Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, कह रहा है कि जो हक देने वाले कानून है उसके मुताबिक il veicolo A passa prima del veicolo A C, कह रहा है कि ए ने सी से पहले जाना है, e dopo, और बाद में जाना है il veicolo R। तो वही बात रिपीट है कि ए ने जो है वो सी से पहले जाना है और आर के बाद जाना है। तो यही बात मैं आपको दो दफ़ा बता चुकी हूँ। तीसरा सवाल है Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, कह रहा है कि जो कवानीन है उसके मुताबिक जो तस्वीर में दिखाया गया है चौक, il veicolo R, जो गाड़ी आर है, non deve dare la precedenza, वो हक नहीं देगी, ad alcuno veicolo। जाहिर सी बात है जो गाड़ी सबसे पहले जाएगी वो किसी भी गाड़ी को हक नहीं देगी क्योंकि उसका राइट पहले बनता है, उसका जो सीधा हाथ है वो खाली है। चौथा सवाल है Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, कह रहा है कि जो precedenza हक देने वाले जो रूल्स हैं उसके मुताबिक i veicoli passano nell'ordine R, A और सी। तो ये ऑर्डर मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, पिछले पेज में भी हम पढ़ चुके हैं कि गाड़ी आर ने पहले जाना है, फिर ए ने जाना है और फिर सी ने जाना है, और यही ऑर्डर जो है हमें इस क्वेश्चन में भी बताया गया है।